Hi guys, good evening to you all. Welcome back to your favourite YouTube channel my smart world. मेरा नाम है मंजीत और हमारी आज की इस video में हम बात करेंगे काफ़ी अच्छी फैमिली डॉग ब्रीड के बारे में, जो है flat coated retriever. So friends, ये डॉग एक फीमेल है और क्वालिटी भी आप लोगों के सामने है। retriever बहुत ही फ्रेंडली डॉग्स होते हैं और इनकी इसी खूबी की वजह से आप लोग इन्हें किसी भी टाइप्स की फैमिली में रख सकते हैं। इन्हें इस चीज़ से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, चाहे आपकी फैमिली छोटी हो या फिर बड़ी या फिर उनमें छोटे बच्चे हो, ये सभी के साथ बहुत ही लवेबल होते हैं। क्योंकि दोस्तों, जब आप एक एडल्ट डॉग को परचेज करते हैं तो उससे पहले माइंड में बहुत सारी कंफ्यूजन्स होती हैं। सबसे पहली तो होती है कि कहीं ये डॉग अग्रेसिव तो नहीं और इसकी वजह से कहीं हम पे या हमारी फैमिली पे कोई प्रॉब्लम ना आ जाए। पर जब आप लोग Labrador, golden retriever और flat coated retriever को परचेज करने जाते हैं तो ये सभी चीज़ें माइंड से बिल्कुल निकाल दो, क्योंकि ये डॉग्स बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं होते। और दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो छोटे पपीज़ के अलावा एडल्ट डॉग को परचेज करना पसंद करते हैं और इसके बहुत सारे रीजन्स होते हैं। सबसे पहले तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग एक छोटे पप्पी को परचेज करते हैं तो आप लोगों का बहुत सारा खर्च हो जाता है उनकी फीड, मेडिसिन और वैक्सीनेशन को लेके, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं। और दूसरी चीज़, छोटे पपीज़ के साथ आप लोगों को अपना काफ़ी सारा टाइम स्पेंड करना पड़ता है उनकी सोशलाइजेशन और ट्रेनिंग को लेकर। तो अगर आप में से कोई भी इस retriever female को परचेज करने में इंटरेस्टेड है तो उसके लिए आप लोग डॉग ओनर से बात कर सकते हैं। उनका कॉन्टैक्ट नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगा। और दोस्तों, वैसे तो मैं इस फीमेल के बारे में आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, जो इसे परचेज करने से पहले आप लोगों के लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है। बट अगर फिर भी आप लोगों के मन में कोई भी क्वेश्चन या कोई भी डाउट रहता है तो इसे परचेज करने से पहले उसे जरूर क्लियर कर ले। और फ्रेंड्स, ओनर ने इस फीमेल की कंप्लीट वैक्सीनेशन करा रखी है। ये देखिए इसका वैक्सीनेशन कार्ड। video को पोस्ट करके आप लोग एक बार आराम से देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात जो मैं आप लोगों को मेरी मोस्टली वीडियोस में बताता हूँ, जब भी आप लोग किसी भी एडल्ट डॉग को परचेज करने जाते हो तो डॉग ओनर से उसका डाइट प्लान जरूर पूछ लें, क्योंकि अगर आप लोग डॉग को घर लाते ही अपने हिसाब से खाना देना स्टार्ट करोगे तो हो सकता है कि वो बीमार हो जाए, क्योंकि आप लोगों को नहीं पता कि इससे पहले उसका डाइट प्लान क्या था। क्योंकि अगर आप लोग किसी डॉग का सडनली खाना चेंज कर दोगे तो हो सकता है कि उसे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ जाएं, तो इस चीज़ का आप लोग जरूर ख्याल रखें। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस retriever के अलावा और किसी भी डॉग के बारे में इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं या फिर उसे परचेज करना चाहते हैं तो इस चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को प्रेस करके उसे ऑल पर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आप लोगों को मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसकी एज, प्राइस और लोकेशन के बारे में। तो अगर इसकी एज के बारे में बात करें तो ये फीमेल 10 मंथ्स की हो चुकी है और इसकी जो लोकेशन है वो है दिल्ली pahladpur. और बाकी इस चीज़ को तो आप लोग अच्छे से जानते हैं कि लॉकडाउन में delivery आप लोगों को अवेलेबल नहीं हो पाएगी, तो आप लोगों को डायरेक्ट ही जाकर इसे परचेज करना होगा। तो फ्रेंड्स, फीमेल काफ़ी एक्टिव है और ओनर ने जो इसके प्राइस की डिमांड की है वो की है 23,000 रुपीज़, यानी 23,000 रुपये। प्राइस नेगोशिएबल है, आप लोग अपने हिसाब से नेगोशिएशन कर सकते हो। तो इस फीमेल की जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया है। अब बाकी काम बचता है आप लोगों का, तो आप लोग मुझे जरूर बताना कि अकॉर्डिंग टू क्वालिटी आप लोगों को इसका प्राइस कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की छोटी सी video इस flat coated retriever के बारे में। तो आशा करता हूँ video आप लोगों को पसंद आई होगी। तो प्लीज लाइक और कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ में इस video को अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ भी शेयर कर सकते हैं। So thank you so much ये video लास्ट तक देखने के लिए। मिलते हैं हमारी एक और न्यू video में एक और न्यू डॉग के साथ। सो तब तक keep watching my videos and bye bye.